तो दोस्तों अगर आप किसी को भी पाँच मिनट में अट्रैक्ट करना चाहते हो तो ये वीडियो में बताई हुई पॉइंट्स बहुत ही ध्यान से सुन लीजिए, समझ लीजिए, फिर इसको अप्लाई करना। और जैसे आप अप्लाई करना सीख जाओगे तो आप किसी को भी पाँच मिनट में सच में अट्रैक्ट कर सकते हो। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है तो ध्यान लगा के सुन लीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। sreeparna sree चैनल में न्यू हो तो अभी सब्सक्राइब कर लो ताकि मेरे आने वाली ऐसी ही कोई भी वीडियो आप मिस ना करो। तो दोस्तों सबसे पहले पॉइंट में आ जाते हैं। सबसे पहला जो पॉइंट है, बेसिक जो अट्रैक्शन का नियम है, यह है दोस्तों स्माइल, जो कि बिल्कुल बिना खर्चे का है। एक पैसा भी आपको खर्चा करना नहीं पड़ेगा, लेकिन आप किसी को भी पाँच मिनट में ही अट्रैक्ट कर सकते हो। मान लो आप किसी के साथ मिल रहे हो और देखते ही आपके चेहरे में एक बढ़िया स्माइल आ जाए तो सामने वाले का दिल जीतने के लिए इतना तो काफ़ी है। सामने वाला बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएगा, उसको लगेगा कि मेरे साथ मिलके ये बंदा कितना खुश है। इसका मतलब आप उसे इम्पोर्टेंस दे रहे हो, आप उसे इम्पोर्टेंस फील करवा रहे हो कि तुम मेरे लिए इम्पोर्टेंट हो, इसलिए तुम्हें देखते ही मेरे चेहरे पे स्माइल आ गया। तो दोस्तों स्माइल एक बहुत ही अच्छा और बढ़िया तरीका है किसी को भी पाँच मिनट में ही अट्रैक्ट करने के लिए। अब दोस्तों दूसरे पॉइंट में आ जाते हैं। अगर आप चाहते हो बहुत ही जल्द आप किसी को अट्रैक्ट कर लोगे महज पाँच मिनट में, तो आपका ड्रेसिंग सेंस अच्छा होना चाहिए। क्योंकि दोस्तों कहावत तो आपने सुनी ही होंगी कि पहले दर्शनदारी बाद में गुण विचारी। तो भले ही आपके अंदर कितने ही क्वालिटीज़ है, कितने ही गुण आपके अंदर भरे हो, लेकिन आप ड्रेसिंग करते हो बिल्कुल ही गंदे तरीके से, मतलब कि कोई भी ड्रेस आप पहन लिए, आप ये देखे ही नहीं कि वो आपके ऊपर सूट कर रहा है कि नहीं, आपको अच्छा लग रहा है कि नहीं, ऐसे बिना देखे समझे कोई भी एक कपड़ा उठा के आप डाल लिए, तो ये होता है ज़ीरो ड्रेसिंग सेंस। और ऐसा ड्रेसिंग सेंस अगर आपके अंदर होगा तो आप किसी को भी अट्रैक्ट नहीं कर सकते। क्योंकि दोस्तों हम जैसे ही किसी से मिलते हैं तो तुरंत हम उसको देखते हैं ना, बाद में तो फिर उसके साथ हम बात करते हैं, तो जब देखने में ही उसका इंप्रेशन डाउन हो जाएगा तो सोचो इम्प्रेस करने की बात ही कहाँ से होगा, फिर सामने वाला इम्प्रेस होगा ही नहीं। इसीलिए दोस्तों आपका जो इम्प्रेशन है, फर्स्ट इम्प्रेशन है, वो बहुत हद तक डिपेंड करता है आपके लुक्स के ऊपर, आपके ड्रेसिंग सेंस के ऊपर, आप कैसा कपड़े पहने हो, कैसे जूते पहने हो, किस तरह से आप अपने आप को संवारे हो, ये चीज़ बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो अगर आप चाहते हो किसी को भी पाँच मिनट में अट्रैक्ट करना तो आपके अंदर एक गुड ड्रेसिंग सेंस होना ही चाहिए। अब दोस्तों थर्ड पॉइंट में आ जाते हैं। थर्ड जो पॉइंट है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यह है दोस्तों आपकी स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी। अगर आपकी पर्सनालिटी स्ट्रॉन्ग नहीं होगा तो आप किसी को भी इम्प्रेस नहीं कर सकते। पाँच मिनट तो भूल जाओ, पाँच साल में भी इम्प्रेस नहीं कर सकते अगर आपकी पर्सनालिटी में स्ट्रॉन्गनेस ना हो तो।
हर कोई इंसान स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी के इंसान को पसंद करते हैं और अगर आपकी पर्सनालिटी स्ट्रॉन्ग ना हो तो कोई भी आपको पसंद नहीं करेगा। इसीलिए दोस्तों आपके पर्सनालिटी में स्ट्रॉन्गनेस होना चाहिए। स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी आएंगे आपकी बातों से। बातों में जब आपका कॉन्फिडेंस होगा, जो भी बात आप बोल रहे हो उसमें जब आपको कॉन्फिडेंस होगा तभी आपके पर्सनालिटी के स्ट्रॉन्गनेस सबके सामने आएगा। तो आप हमेशा कोशिश करना, अगर कोई टॉपिक पे आप बात करने जा रहे हो तो उसके बारे में आपको अच्छा नॉलेज होना चाहिए। अगर आपके अंदर अच्छा नॉलेज नहीं है तो आप कभी भी कॉन्फिडेंट होके नहीं बात कर सकते, और अगर आप कॉन्फिडेंट होके नहीं बात कर पाओगे तो आपके पर्सनालिटी की स्ट्रॉन्गनेस कभी नहीं डेवलप होगा। इसीलिए जो भी मैटर में आप बात करने जाओ उस विषय में आपको जानकारी रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ऐसा भी होता है दोस्तों, कोई कोई टॉपिक पे हमारी जानकारी नहीं होता है, क्योंकि हम इंसान हैं, हर एक चीज़ में हमारी पूरा जानकारी होना पॉसिबल नहीं है, तो उस मैटर में आपका चुप रहना ही सही है, ठीक है। ऐसा नहीं कि हर एक टॉपिक में आपको बोलना है, चाहे पता हो ना हो फिर भी आपको बोलना है। ये जो आदत होता है किसी किसी इंसान का, ये सही नहीं होता है और वो लोगों के सामने मजाक के पात्र बनते हैं। इसीलिए दोस्तों आपको क्या करना है, हमेशा कॉन्फिडेंट तरीके से बात करना है और जो भी टॉपिक पे आप बात करने जा रहे हो उसके बारे में आपको अच्छा नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। अब दोस्तों चार नंबर पॉइंट में आ जाते हैं। अगर आप चाहते हो कोई भी सिर्फ पाँच मिनट में आपके ऊपर अट्रैक्ट हो जाए तो आपको पीछे ना पड़ने का आदत डालना पड़ेगा। बहुत इंसान का ऐसा आदत होता है, किसी से मिला तो बस उसके पीछे ही पड़ गया कि आपका नंबर दे दो, आपका व्हाट्सअप नंबर दे दो, आपका इंस्टा आईडी बता दो, आपका एफबी आईडी बता दो, मतलब कि उसके पीछे ही पड़ जाते हैं हाथ धोके। तो ऐसे इंसान को भी लोग इरिटेटिंग समझते हैं और अगर आप सामने वाले के पीछे पड़ जाओगे, उसको इरिटेटिंग फील कराओगे, तब सोचो ही नहीं कि वो आपसे इम्प्रेस होंगे या फिर अट्रैक्ट होंगे। इसीलिए दोस्तों आपको हमेशा सामने वाले को ऐसा दिखाना है कि आप बहुत अच्छा पर्सन हो, मुझे मिलके खुशी हुआ, लेकिन इतना तक, ऐसा नहीं कि मैं अब हाथ धो के आपके पीछे ही पड़ गया। आपको ऐसा नहीं दिखाना है। आपको ना तो नंबर मांगना है, ना तो कोई आईडीज़ मांगना है। हाँ, अगर वो मांगे तो अलग बात है, अगर वो आपके नंबर मांगे या फिर वो आपके आईडी मांगे तो आप दे सकते हो, तो आप दोस्ती बढ़ा सकते हो, लेकिन उसको कतई ऐसा नहीं लगना चाहिए कि आप उसके पीछे आप पड़ गए, चाहे वो लड़की हो लड़का हो कोई भी हो, ठीक है। तो पीछे ना पड़ने वाला आदत से भी लोग बहुत जल्दी अट्रैक्ट होते हैं। अब दोस्तों पाँच नंबर पॉइंट में आ जाते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है हर एक इंसान के लिए। यह है दोस्तों गुड हैबिट्स। अगर आपके हैबिट्स अच्छे होंगे तो ऑटोमेटिकली आप अट्रैक्टेड बनोगे और लोग फिर पाँच मिनट में नहीं पाँच सेकंड में ही आपके ऊपर अट्रैक्ट हो जाएंगे। तो वो गुड हैबिट्स बहुत सारे हो सकता है, उसमें मैं कुछ मेंशन कर रही हूँ, आप इसको नोट डाउन कर लो। जैसे कि मान लो आप रात में जल्दी सोते हो और सुबह जल्दी उठते हो तो ये भी आपका एक गुड हैबिट्स हो गया। और इससे आपकी पर्सनालिटी पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, अगर आप जल्दी सोओगे और जल्दी उठोगे तो आपका नींद पूरा होगा और सारा दिन आपको बहुत ही तंदुरुस्त फील होगा, आपको आलसी जैसा या फिर सुस्त जैसा फील नहीं होगा। और अगर आप लेट नाइट जागते हो, सुबह थोड़ी देर सोए फिर उठ गए, तो पूरा दिन आपके फेस में डलनेस रहेगा और आपके बॉडी में भी आलस रहेगा। तो ये सुबह जल्दी उठना और रात को जल्दी सोना, ये भी एक गुड हैबिट्स है। अगर आप ये कंटिन्यू मेंटेन करते हो तो ऑटोमेटिकली आप बहुत ही ज़्यादा पीसफुल रह पाओगे और ग्रेसफुल भी रह पाओगे। दूसरा क्या आदत है, अच्छा खान पान। जैसे कि मान लो कोई दारू पीता है, सिगरेट पीता है, तंबाकू पीता है, तो ऑटोमेटिकली उसके पर्सनालिटी थोड़ा डाउन हो ही जाता है, है ना। तो आपको जो सारी चीज़ें हैं इसके आदत से मुक्त होना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों ये कोई अच्छा चीज़ नहीं है। अगर आप बहुत ज़्यादा नशे वाली चीज़ों के प्रति एडिक्टेड हो जाओगे तो डेफिनेटली सामने वाला आपसे अट्रैक्ट नहीं होंगे। क्योंकि आप खुद सोचो, एक इंसान जो सारा दिन बीड़ी फूक रहा है या सारा दिन ड्रिंक कर रहा है, क्या आप उसको पसंद करोगे? आप उसको अट्रैक्टेड पर्सनालिटी मानोगे? नहीं ना। इस तरह से अगर आप भी ये सब चीज़ें करते हो तो सामने वाले आपको अट्रैक्टेड नहीं मानते और वो आपसे अट्रैक्ट नहीं होंगे। तीसरा क्या है, एक्सरसाइज। आपको थोड़ा बहुत एक्सरसाइज करना चाहिए। अगर आप सिर्फ खाओगे और सोओगे ऑटोमेटिकली आपकी बॉडी स्ट्रक्चर जो है ना वो बिगड़ जाएगा। मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि आपको एकदम सिक्स पैक में रहना है, एकदम से एट पैक में रहना है, लेकिन कम से कम आपको फिट तो रहना है ना। तो आपको फिट रहने के लिए थोड़ा बहुत एक्सरसाइज ना हो सके थोड़ा सा वॉकिंग ही कर लीजिए। इस तरह से बहुत सारे गुड हैबिट्स है, जैसे ज़्यादा पानी पीना। ज़्यादा मतलब कि दिन में कोई कोई होता है एक दो ग्लास में ही चला देते हैं पानी, उसको याद ही नहीं रहता है पानी पीने के लिए, तो ये चीज़ नहीं करना चाहिए। अगर आप सही से पानी नहीं पियोगे तो आपके चेहरे में ग्लो नहीं आएगा। अगर आप पर्याप्त मात्रा में पानी पीते हो तो आपके चेहरे में भी ग्लो आएगा, आपका फेस ग्लो करने लगेगा। इस तरह से बहुत सी चीज़ें हैं, जैसे कि फ्रूट्स का सेवन करना, ऐसे ही बहुत गुड हैबिट्स होते हैं। ये सब चीज़ें आपको थोड़ा मेंटेन करना चाहिए। अगर ये सारी चीज़ें आप मेंटेन करोगे तो ऑटोमेटिकली आप एक अट्रैक्टेड पर्सनालिटी बनोगे और हर कोई आपको फॉलो भी करेगा और हर कोई आपके साथ जुड़ना भी चाहेगा और हर कोई आपसे इम्प्रेस भी हो जाएगा। फिर पाँच मिनट नहीं लगेगा, कोई देखते ही आपके ऊपर फिदा हो जाएंगे। तो ज़रूर इसको आप अप्लाई करना, फिर देखना लोग कैसे आपके ऊपर इम्प्रेस होते हैं, अट्रैक्ट होते हैं।